आज भी कई गांव ऐसे हैं जहां के बाशिंदे समस्याओं से जकड़े हुए हैं। यहां सड़क, पानी, बिजली जैसी मूलभूत सुविधाएं तक नहीं पहुंच सकी हैं। बरसात के मौसम में चार महीने ग्रामीण घरों में कैद हो जाते हैं और किसी जरूरी काम के लिए जान जोखिम में डालकर नदी पार करनी पड़ती है, जिससे आक्रोशित ग्रामीणों ने तहसीलदार और थाना प्रभारी को कलेक्टर के नाम पर चेतावनी भरा ज्ञापन सौंपा और कहा कि अगर 30 दिनों के अंदर पुल की समस्या का निराकरण नहीं होता है तो वह बड़ा आंदोलन कर चक्का जाम करने पर मजबूर होंगे। आजादी के 75 साल बाद भी ये गांव मूलभूत सुविधाओं से वंचित है। सतना जिले के संग्राम टोला गांव के लोगों को सुलभ जीवन यापन के लिए कोई सुविधा उपलब्ध नहीं है। उन्हें मताधिकार तो मिला है, लेकिन इसका फायदा चुनाव लड़ने वालों तक सीमित है। चुनाव जीतने के बाद सरपंच से लेकर विधायक, सांसदों को इस गांव की बेहतरी के लिए समय नहीं मिला। आजादी के बाद से ही उपेक्षा का दंश इस गांव के लोग भोगते आ रहे हैं। ग्रामीणों के अनुसार इस गांव से शहर की ओर जाने के लिए पक्का मार्ग भी नहीं निर्मित हो पाया है। इसके अलावा उनका जीवन नर्क समान है। यदि किसी घर में कोई बीमार पड़ जाए तो यहाँ पर एम्बुलेंस आदि का आना नामुमकिन है। ग्रामीण ही अपने बीमार स्वजन को चारपाई पर लेटाकर उसे कंधे पर रखकर शहर की ओर भागते हैं।
विधायक, सांसद, यहाँ तक कि मुख्यमंत्री को इस संबंध में कई बार ज्ञापन दिया जा चुका और उन्होंने दिखावटी कार्रवाई भी कुछ की, लेकिन फाइल वहाँ पे पड़ी है, उसमें जिला पंचायत में उसमें किसी भी प्रकार का आगे फिर कार्यक्रम नहीं हुआ। हम लोग जो है तो ये बच्चों को 10 किलोमीटर घुमा के कीचड़ में स्कूल पहुंचाते हैं और यहाँ पे जो है तो कई घटनाएं हो चुकी हैं। यहाँ पे जो है तो औरतें डिलीवरी पीरियड में दो औरतें ख़त्म हो गई। अभी हाल ही में एक केस हुआ है, हार्ट अटैक आया तो हम लोग समय से अस्पताल नहीं पहुंच पाए, वो रास्ते में ख़त्म हो गए। इन सबको देखते हुए अब ये निर्णय लिया गया है कि आगे अगर ये प्रारंभिक चेतावनी है शासन को, अगर इसमें हमारी कार्रवाई एक महीने के अंदर नहीं की जाती तो हम रोड पे पहुंचेंगे और यहाँ तक कि जिला प्रशासन का जाके घेराव करेंगे।
ग्रामीणों के अनुसार देश की आजादी को भले ही 75 साल से अधिक का वक्त हो गया हो, लेकिन इन्हें इसका कोई फायदा नहीं मिला है। वे आज भी समस्या रूपी गुलामी में जीने को विवश हैं। आलम यह है कि ग्रामीणों ने नेताओं से लेकर अधिकारियों को अपनी समस्याओं के बारे में अवगत कराया, लेकिन आज तक समस्याओं का निराकरण नहीं हो पाया है और पुल की समस्या की स्थिति जस की तस बनी हुई है।
हाँ।
करेंगे है ना इस संबंध में जो भी उचित है भरपूर प्रयास किया जाएगा कि भाई मेरे संज्ञान में तो अभी ये जानकारी आई है है ना?
नहीं यहाँ दान पद्मी हैं।
जी जी जी।
तो इसके लिए मैं बात करूँगी।
जी ठीक।
वैसे तो bharat के अंतर्गत आता है, लेकिन हम तो नहीं मानते हैं कि हमारा देश bharat के अंतर्गत आता है। आज देश आज़ाद हो चुका है, लेकिन हम अपने आप को आज़ाद नहीं मानते कि संग्राम टोला आज़ाद है। उसी तरह आज भी गुलाम है। कई बार यह आवाज़ मुख्यमंत्री, सांसद और विधायक के यहाँ पहुँचाई गई, लेकिन सब आश्वासन देकर इसको आनाकानी कर देते हैं। और हम लोग यही आशा करते हैं अब कि यहाँ बनवाए रो या पुल बनवाया जाए, और नहीं तो हमारे इसको bharat से अलग कर दिया कर दिया जाए। क्या जब कोई सुविधा नहीं, कोई सुनने वाला नहीं तो किस काम का हम कहें कि हम भारतवासी हैं।
आप देख रहे हैं dakhal news.